Hello friends, special dish by sarika के चैनल पर आप सबका स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खास recipe लेकर आई हूँ। अक्सर हम मार्केट से रेड चिली सॉस और green chilli sause purchase करके लाते हैं, लेकिन आज मैं घर पर ही रेड चिली सॉस और green chilli sause कैसे बनाते हैं वो आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ। और वो भी मार्केट जैसा लुक और मार्केट जैसा टेस्ट आपको घर पर मिलेगा, वो भी सिर्फ बीस रुपए में, कम पैसों में आप घर पर सॉस बनाकर स्टोर कर सकते हैं। वो सबसे अच्छी बात ये है कि इसे आप इसे आप ज़्यादा दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं और जब चाहे तब आप इसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप फ्राइड राइस बनाते वक्त, वेज मंचूरियन, गोरियन बनाते वक्त आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ओनली चाइनीज के साथ ही नहीं तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। इस वक्त मार्केट में लंबी लंबी और बड़ी सी हरी मिर्च और लाल मिर्च बहुत आने लगी है, सस्ती भी है और सीजनल भी है। आज मैं आपको जो सॉस के तरीके बताने वाली हूँ ना, उससे आपकी सॉस जो है ना वो बहुत ही परफेक्ट बनेगी, खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनेगी। इस सॉस को आप सिर्फ चाइनीज़ के साथ नहीं बल्कि रोटी के साथ भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। जो मैं ट्रिक्स बताऊंगी ना उससे आपकी सॉस जो है ना वो ख़राब भी नहीं होगी। इस सॉस को आप ज़्यादा दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। यहाँ मैं ले रही हूँ डेढ़ सौ ग्राम लाल मिर्च। पहले हम लाल मिर्च का सॉस बनाएंगे। इस लाल मिर्च के डंडों को निकाल कर बारीक टुकड़ों में काट लेना है। मैंने इसके ऑलरेडी काट लिया है। डालेंगे थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल गरम होते ही हम इसमें डालेंगे दस से बारह लहसुन की कलियां और लहसुन को अच्छे से फ्राई कर लेना है। लहसुन फ्राई होने के बाद हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च। लाल मिर्च को करीब पाँच मिनट तक फ्राई करना है। बिल्कुल इस तरह से फ्राई करना है। लगातार आपको चलाना है क्योंकि लाल मिर्च और हरी मिर्च जो है ना वो नीचे से जल्दी जल जाते हैं, इसलिए आपको लगातार इसे फ्राई करना है। फ्राई होने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और इसमें दो ग्लास पानी डाल के अच्छा उबाल आने तक पकाएंगे। पानी जो है ना इसमें पूरा अब्जॉर्ब होना चाहिए। हमारा रेड चिल्ली जो है ना वो पक चुका है। इस तरह से पानी पूरा इसमें अब्जॉर्ब होना चाहिए। अगर पानी इसमें अगर होगा ना तो आपका सॉस जो है ना वो ख़राब हो सकता है। इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और बड़े चम्मच से चार चम्मच चीनी हम इसमें डालेंगे। ये परफेक्ट रेशो है।
और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद एक मिक्सी के जार में डाल के इस तरह से स्मूथ पेस्ट रेडी करके लेना है। मिक्सी के जार में डालना है और स्मूथ पेस्ट रेडी करेंगे। आप देख सकते हैं हमारा सॉस कितनी अच्छी तरह से रेडी हो चुका है और कलर भी कितना अच्छा आया है। हमारा रेड चिल्ली सॉस बिल्कुल रेडी है। टिप बताती हूँ, रेड चिल्ली हो या green chilli हो, इसे फ्राई करने के बाद ये गरम रहता है ना, तो गरम रहता है तभी आप इसे मिक्सी के जार में डालकर पीसेंगे ना तो कलर जो है ना अच्छा नहीं आएगा, पूरा रेड कलर नहीं आएगा। इसलिए इसे ठंडा होने के बाद ही इसे ग्राइंड करना है। ठंडा होने के बाद ग्राइंड करने से सॉस का कलर जो है ना वो अच्छा आता है। रेड चिल्ली का सॉस अच्छी तरह से रेड आता है और green chilli का ग्रीन आता है। निकाल लिया है। इसे आप किसी भी डब्बे में या बॉटल में स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में। तो इसी तरह से अब हम green chilli sause बनाएंगे। यहाँ मैं ले यहाँ मैं ले रही हूँ डेढ़ सौ ग्राम हरी मिर्च। सेम प्रोसेस से कढ़ाई में हम तेल गरम करना है। सेम प्रोसेस से हम तेल गरम करने के लिए रखेंगे। तेल गरम होते ही हम उसमें डालेंगे लहसुन की कलियाँ और अच्छे से फ्राई कर देंगे। और इसमें डालेंगे हरी मिर्च। इसके डंडों को निकाल के मैंने बारीक टुकड़ों में काट लिया है, इससे भी तो इसे भी अच्छे से फ्राई करना है। और फ्राई होने के बाद इसमें भी हम डालेंगे एक चम्मच जीरा डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। दो ग्लास पानी हम इसमें डालेंगे। दस से पंद्रह मिनट तक पकाना है। पानी जो इसमें भी पूरा अब्जॉर्ब होना चाहिए। और पानी पूरा अब्जॉर्ब होने के बाद इसे हम एक मिक्सी के जार में डालेंगे और इसमें हम डालेंगे, आपको याद रखना है कि सॉस बनाते वक्त आपको पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। पानी डालने से सॉस जो है ना वो ख़राब हो सकता है और ज़्यादा दिन तक आप इसे स्टोर करके नहीं रख सकते, इसलिए आपको पानी डालना नहीं है। आप जो चीनी और नमक डाल रहे हो ना, इससे ही हरी मिर्च में मॉइस्चर रिलीज होने लगेगा, तो उसमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप मिक्सी में ग्राइंड करने के बाद स्मूथ पेस्ट, तो आप देख सकते हैं हमारा स्मूथ पेस्ट रेडी हो चुका है। कितनी अच्छी तरह से हमारी green chilli sause बिल्कुल रेडी है। मार्केट जैसा महंगा वाला सॉस आप घर पर बना सकते हैं, वो भी सिर्फ बीस रुपए में और दस मिनट में बनकर रेडी हो जाएगी।
तो इस recipe को आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी हो तो मुझे सपोर्ट करने के लिए और मेरे ऐसे ही नए नए recipes को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही नए नए recipes के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। तो आपको आज की मेरी recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो चलिए फ्रेंड्स, बाय बाय, फिर मिलते हैं ऐसे ही नए नए recipes के साथ।